प्यारे दोस्तों, अल्टीमेट ज्ञान में आपका हार्दिक स्वागत। जय माता। दोस्तों, हम आपको बताने जा रहे हैं कि बड़े से बड़ा असाध्य रोग भी बिना दवा के ठीक हो जाए। दोस्तों, सुनने में आपको बड़ा आश्चर्य लग रहा होगा कि जब बड़े-बड़े वैद्य और डॉक्टर किसी रोग को ठीक नहीं कर पाए तो रोग बिना दवा के कैसे ठीक हो सकता है। दोस्तों, अब हम आपको बताने जा रहे हैं, ना कोई मंत्र बताएंगे, ना कोई टोटका बताएंगे, ना किसी दवा के बारे में बताएंगे और आपका रोग ठीक हो जाए। दोस्तों, ये बेहद सत्य बात है। मैं आपका ध्यान एक उदाहरण से अपनी ओर आकर्षित करता हूं। दोस्तों, इसे ध्यान से सुनिए। एक व्यक्ति जा रहा है दोस्तों, और उस व्यक्ति के सामने यदि कोई दूसरा उसका परिचित मिल जाए और उस व्यक्ति से कहे, आप तो कुछ कमजोर कमजोर नजर आ रहे हैं दोस्तों, और कुछ ही देर के बाद उसका दूसरा परिचित मिल जाए, वो भी यही कह दे कि आजकल आपको हो क्या गया है, आप बहुत कमजोर हो गए हैं। और तीसरा व्यक्ति भी इसी प्रकार आए और उसके सामने उसकी कमजोरी जाहिर कर दे, चाहे वो कमजोर ना भी हो दोस्तों, चाहे वो बीमार ना भी हो, तो दोस्तों हकीकत बात है कि वो कुछ ही दिनों में व्यक्ति बीमार पड़ जाएगा और बेहद कमजोर होने लगेगा। दोस्तों, इसके विपरीत आ जाइए आप कि एक व्यक्ति जा रहा है, भले ही वो कमजोर हो, रोगी हो, यदि कोई व्यक्ति सामने से आने वाला ये कहे कि आप तो बड़े अच्छे भले चंगे लग रहे हैं, आजकल तरोताज़ा नजर आते हैं, आपका स्वास्थ्य भी बहुत अच्छा नजर आता है, क्या खाते हो, क्या पीते हो, दोस्तों इसी प्रकार की बात यदि कोई दूसरा व्यक्ति भी दोहरा दे, तीसरा भी दोहरा दे, तो दोस्तों वह व्यक्ति कितना ही बीमार हो, कुछ ही दिनों में भला चंगा होकर ठीक होने लग जाएगा। दोस्तों, क्या ये उनके द्वारा कही हुई बातों का असर होता है? नहीं दोस्तों, यह है आपकी संकल्प शक्ति का असर है जो आपको बीमार भी कर देता है और आपको स्वस्थ भी कर देता है। जो बातें उन्होंने की दोस्तों, वो आपने अपने मन में बिठा ली और उस मन से जो संचार संचालित होते हैं हमारे शरीर के तंत्र, वो इस प्रकार से संचालित होने लगे कि वो मन का आदेश मानने लग गए। मैं बीमार हूँ, मैं बीमार हूँ, तीन लोगों ने यही बातें कही और उसके दिमाग में यही बात बैठ गई और उनके तंत्र इसी प्रकार कार्य करने लगे कि वो व्यक्ति बीमार हो ही हो जाएगा। इसी प्रकार से वो व्यक्ति स्वस्थ भी हो जाएगा। दोस्तों, इसके लिए हम आपको एक नुस्खा बताते हैं कि यदि आप किसी भी भयंकर बीमारी से पीड़ित हैं तो आप कर लीजिए यह प्रयोग और बनाइए अपने शरीर को स्वस्थ। कैसे करेंगे आप? सिर्फ पाँच मिनट के लिए बैठ जाइए अपने घर में ही और अपने मन को टिकाइए और मन से उस स्थान को केंद्रित करिए जहां पर आपको पेन है या साध्य रोग है, किसी भी रोग से पीड़ित हैं। उस जगह पर अपने मन को टिकाइए और मन में ये संकल्प पैदा कीजिए कि यहाँ से मेरी बीमारी अभी से निकलने लग रही है। दोस्तों, बस इतना सा आपने सोचना है। ये संकल्प शक्ति ही जब आप बार-बार में उस पर नज़र लगाएंगे तो उस संकल्प शक्ति से ही कि मेरी बीमारी मेरे श्वासों के द्वारा बाहर आ रही है और मैं जो सांस ले रहा हूं उससे मैं पूरी तरीके से तरोताज़ा और ठीक होने लग रहा हूं। बस दोस्तों, ये दो बातें, ये संकल्प शक्ति एक ही है, विचार शक्ति एक ही है, मन की शक्ति एक ही है। और इसमें आपने दो बातें याद रखनी है कि मेरी बीमारी निकल रही है मेरे श्वास के द्वारा और मैं जो श्वास ले रहा हूं उससे मेरा शरीर पूर्ण रूप से स्वस्थ हो रहा है। दोस्तों, एक महीने के लिए कर लीजिए प्रयोग, आप लिख लेना कि और देख लेना कि आप एक महीने के बाद ही आपकी बीमारी क्या थी आप समझ नहीं पाएंगे कि वो इस प्रकार से तिरोहित हो जाती है कि आप स्वयं ही उसको देख करके अंदाज़ा लगाएंगे कि ये क्या हो गया, बिना दवा के मैं कैसे ठीक हो गया। बस दोस्तों, कर लीजिए यह छोटा सा प्रयोग और बड़े से बड़े असाध्य रोग को आप घर बैठे ही कर लीजिए ठीक। तो कैसा लगता है दोस्तों आपको अपना यह प्रोग्राम? यदि आपको पसंद आता है तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे दोस्तों अगले अंक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।